सुशान्त की मौत के पीछे कही सवाल सुशान्त की मौत के बाद पहली बार पिता ने दिया बयान फिल्म इंडस्ट्री को लेकर खोले राज अभिनेता सुशान्त सिंग राजपूत ने महज 34 साल के उम्र में बीते रविवार को खुदखोशी कर ली सुशान्त ने तो इस दुनिया को अलविदा कह दिया मगर अपने पीछे कई सवाल छोड़ दिये इसके लिए पुलिस ने आत्म हत्या के कारणों का पता लगाने के लिए जाच शुरू कर दी है पुलिस अपनी जाच में हर उस इंसान को शामिल कर रही है जो सुशान्त के करीब रहा या जिसका एक्टर के करियर के साथ चुड़ाफ देखने को मिला है पुलिस ने अभी तक 9 लोगों के बयान दर्ज किये है इसमें सुशान्त सिंग राजपूत के पिता के के सिंग का भी बयान दर्ज किया गया है जिसमें उन्होंने कहा कि उन्हें सुशान्त के डिप्रेशन का कारण नहीं पता सुशांत के पिता ने पुलिस बयान में कहा पिछले कुछ महीनों में दो तीन बार सुशांत ने मुझसे कहा था कि फिल्म इंडस्ट्री में चल रही टेंशन की वजह से वो लो महसूस करते हैं उन्होंने कहा कि वो नहीं जानते कि सुशांत डिप्रेशन में क्यूं थे उन्होंने किसी पर संधे भी जाहिर नहीं किया पुलिस की अभी तक के कारवाई की बात करें तो पुलिस ने डायरेक्टर मुकेश छाबडा सुशान्द के कुक, के अर्टेकर और मैनेजर के स्टेटमेंट रिकॉर्ड किये हैं वहीं महराश्च के ग्रहमंत्री अनल देश मुक ने भी अपने ट्विट में लिखा के सुशान्द की मौत के जाँच, प्रोफेशनल राइवलरी के एंगल को ध्यान में रख कर की जाएगी अक्टर सुशान्द सिंग रखुत, इनका जो कोस्ट मांटर रिपूट आया है उसके जरिये से उन्होंने आत्मत्या की ये बात सामने आई है मिडिया के द्वारा जो बात सामने आ रही है कि फिल्म इंडिस्ट्री के बिजनेस रैवलरी के कारण इन्होंने आत्मत्या की है ये एंगल की भी जाच पुलिस रिवाग करेगा बिहार के मुजफरपुर में भी करण जोहर, आदित्य चोपडा, सल्मान खान, साजद नाडियावाला, संजे लीला भनसाली और एकता कपूर समित आठ लोकों के लिए मुकदमा दर्ज हुआ है जिसमें सुशान्द को आत्महत्या करने के लिए मजबूर करने और कई गंभीर आरोप लगाते हुए धारा 109, 306, 504 और 506 के तहत मुकदमा दर्ज हुआ वही सुशान्द के निधन के बाद उनकी टीम ने फैन्स के लिए सेल्फ उम्यूजिंग नाम से एक वेबसाइड लॉंच की है इसमें अभी नेता के आत्मचंतन से निकले सकरात्मक विचारों का संकलन है बता दें कि पोस्ट मॉटम रेपोर्ट में भी साफ हो गया कि अक्टर की मौत फांसी लगाने के बाद दम घुटने से ही हुई वही कई सेल्ब्स ने सुशान्द की परिशानी पता होने के बाद कही है हाला कि अभी तक मौत को लेकर पुलिस की ओर से कोई जानकारी सामने नहीं आई कि आखिर एक्टर ने इतना बड़ा कदम क्यों उठाया